दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे क्या आपके पास कोई भी YouTube channel है और आप अपने YouTube channel के अंदर अपना two step verification enable करना चाहते हैं, यानी कि चालू करना चाहते हैं, तो आखिरकार अपने कैसे आप किसी भी YouTube channel के अंदर two step verification को इनेबल करेंगे, क्योंकि two step verification बहुत ही इंपॉर्टेंट एक फीचर होता है। अगर आप two step verification enable नहीं करेंगे तो आपका सबसे पहले आपका जो YouTube channel है वो आपका मोनेटाइज नहीं होगा और उसके बाद आपका जो चैनल होगा वो आपका ज़्यादा से ज़्यादा सिक्योर नहीं रहेगा, यानी कि आपके चैनल को कोई भी हैक कर सकता है, आपके चैनल को अपने मोबाइल में लॉगिन कर सकता है। तो सबसे पहले आपको इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखना होगा और इसके अंदर हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। तो सबसे पहले आप जो वीडियो देख रहे हैं तो यार इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। आप लोग लाइक नहीं करते हैं और हम आपके लिए इतनी मेहनत करके एक नया वीडियो बनाते हैं, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। उसके बाद चैनल पर पहली बार आए हो तो यहाँ पर आपको सब्सक्राइब बटन मिलेगा, उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और कमेंट करके बताना कि आपका कौन सा चैनल है और आपने किस चैनल के अंदर two step verification enable किया हुआ है। वैसे मैंने अपने इस चैनल के अंदर अपना two step verification enable कर लिया है और हम आपको बताने वाले हैं कि हम अपने इस वाले चैनल के अंदर टू स्टेप को वेरिफिकेशन इनेबल करना वाले हैं। तो हम यहाँ से बैक आ जाएंगे। two step verification को इनेबल करने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल में अपना जीमेल अकाउंट ओपन कर लीजिए। जैसे आप जीमेल अकाउंट को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना वो वाला जीमेल अकाउंट लॉगिन करना होगा जिस वाले जीमेल आईडी से आपने अपना YouTube channel को बनाया हुआ है। तो हम यहाँ पर अपना वो वाला जीमेल अकाउंट लॉगिन कर लेते हैं। तो मैंने इस वाले आईडी से अपना एक YouTube channel को बनाया हुआ है और इसके अंदर मैंने अपना two step verification अभी तक इनेबल नहीं किया है। तो बस आपको अपने आईडी पर क्लिक करना होगा। जैसे आप आईडी पर क्लिक करेंगे इस तरीके से आपका आईडी ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा मैनेज your Google account का, अब आप इस पर क्लिक कर दें। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने डायरेक्ट ये वाला पेज निकल के आ जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका दिखाई देगा कि आपके चैनल का क्या नेम है, वो आपको यहाँ पर शो हो जाएगा, या आपका ईमेल आईडी का नाम यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। लेकिन बस आपको इतना देखना है कि आपका ये वाला ईमेल आईडी है जिसके अंदर अपना टू स्टेप को वेरिफिकेशन चालू करना चाहते हैं। तो बस यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सिक्योरिटी का, आपको सिक्योरिटी पर क्लिक कर देना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा how to use sign in into Google, यानी कि आपने गूगल अकाउंट को बहुत ही ज़्यादा आपको सिक्योर कर लेना होगा। और यहाँ पर आपको रिकमेंडेशन भी दिया जाता है, you have security recommendation, यानी कि अपने सिक्योरिटी को आप ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ा लीजिए। और यहाँ पर आपके सामने इस तरीके से एक एरर भी आपको दिखाई दे रहा होगा।
अब आप यहाँ पर आ जाइए, two step verification का एक विकल्प मिलेगा, अब आप इस पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दो विकल्प मिल जाते हैं। एक मिल जाता है किसी एप्लीकेशन का ऑथेंटिकेशन करके और एक विकल्प मिल जाएगा कि आप यहाँ पर किसी दूसरा अपना मोबाइल नंबर को ऐड कर दीजिए। तो हम यहाँ पर आपको रिकमेंडेशन देंगे कि आप किसी दूसरे मोबाइल नंबर को यहाँ पर ऐड जरूर कर लें, ताकि अगर आपका मोबाइल फ़ोन ये वाला खो भी जाता है तो आप अपने इस वाले YouTube channel को किसी दूसरे मोबाइल नंबर का यूज करके रिकवर कर पाएँ। तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा two step verification. तो आपको थोड़ा सा नीचे आना होगा, गेट स्टार्टेड बटन पर क्लिक कर देना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया पेज निकल कर आ जाएगा ये वाला। अब आपको यहाँ पर मिलेगा use your passkey to confirm is really you, आपको कंफर्म पर क्लिक कर देना होगा। जैसे आप एक कंफर्म पर क्लिक करेंगे, अब आपसे यहाँ पर लॉक पूछा जाएगा आपके email id का, तो वो आप डाल देंगे। अगर आपका स्क्रीन पूछा जाता है तो अपना स्क्रीन लॉक आप डाल देंगे। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, स्क्रीन लॉक पर क्लिक करेंगे और अपना हम स्क्रीन लॉक यहाँ पर डाल देते हैं। तो इस पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद स्क्रीन लॉक डाल देंगे। डालने के बाद हमारे सामने एक डायरेक्ट अभी पेज ओपन हो जाएगा two step verification को चालू करने के लिए, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब यहां पर दिखाई देगा कि आपका ये वाला email id कहां कहां पर लॉगिन है। तो हमारा ये वाला email id हमारे सैमसंग M31 के अंदर लॉगिन है, जो हमारा ये वाला मोबाइल है, और हमारा ये वाला email ID Redmi Note 11T 5G के अंदर लॉगिन है, जिस मोबाइल से हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो हमारे दो मोबाइल के अंदर ये वाला email ID login है। अगर आपका कोई दूसरा अकाउंट यहाँ पर दिखाई देता है, मोबाइल नंबर दिखाई देता है जिसके अंदर आपका email ID login है और आपका वो वाला मोबाइल नहीं है, तो आप उसको जरूर यहां से हटा देना। यहीं पर आपको साइन आउट का ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद एक कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आप एक कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, अब आपके सामने एक नया पेज निकल कर आ जाएगा मोबाइल नंबर का। अब आप इस पर क्लिक करके अपना मोबाइल नंबर आप यहां पर डाल देंगे +91 लगा के। तो हम इस पर क्लिक करेंगे और यहां पर +91 जरूर लगा देना होगा, नहीं तो आपको यहां पर कंट्री कोड आपको सेलेक्ट कर लेना होगा और अपना यहां पर मोबाइल नंबर आप डाल देंगे और सेंड बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप इस सेंड बटन पर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा आपको वेट करना होगा, प्रोसेसिंग फोन नंबर और आपके मोबाइल नंबर पर एक कोड आएगा, वो कोड आपको यहां पर फिलअप करना होगा। तो हम यहां पर थोड़ा सा इंतजार करेंगे। हमारे पास कोड आ चुका है 074433। तो हम यहां पर कोड अपना फिलअप कर देते हैं। इस पर क्लिक करेंगे और यहां पर डालेंगे 074433 और उसके बाद नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना होगा। आपके सामने एक मैसेज भी आ जाएगा कि आपने अपने email id के अंदर यहाँ पर two step verification को इनेबल किया है, तो आपने यहाँ पर अलर्ट आ जाएगा।
उसके बाद थोड़ा सा नीचे आ जाएंगे तो टर्न ऑन विकल्प मिल जाएगा। अब आप इसे ऑन कर दीजिए। जैसे आप इसे ऑन कर देंगे तो turning on two step verification, अब आपके मोबाइल में टू स्टेप वेरिफिकेशन चालू हो गया है। और हमारे पास फिर से एक मैसेज निकल के आ जाएगा two step verification turned on. तो इस तरीके से अपने किसी भी YouTube channel के अंदर आप टू स्टेप वेरिफिकेशन को चालू कर सकते हैं, कोई भी आपको परेशानी यहां पर नहीं मिलेगी, जो मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप यहां पर बता दिया है। और हम आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, अगर आपने अभी तक अपना इन्वेस्टमेंट का जर्नी स्टार्ट नहीं किया है तो आप Angel One के साथ बिल्कुल फ्री में अपना Demat Account ओपन करा सकते हैं। और हम पिछले 2 साल से Angel One के अंदर अपना इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। तो आपको यहाँ पर वीडियो को लाइक कर देना होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर देना होगा और Angel One का लिंक आपको यहाँ पर मिल जाएगा। इस लिंक पर क्लिक करके अपना सक्सेसफुल फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन करा लीजिए। और म्यूचुअल फंड के अंदर SIP का चालू करने के लिए या आप स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग करने के लिए आप यहाँ पर अपना अकाउंट ओपन करा लीजिए और फ्री के में आपका अकाउंट ओपन हो रहा है इस वक्त। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।